इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Stop Loss के बारे में। आप लोगों का काफ़ी सारा क्वेश्चन क्वेरी आ रहा था कि सर Stop Loss कैसे लगाया जाए शॉर्ट टर्म में या फिर लॉन्ग टर्म का जो डिलीवरी ऑर्डर होता है उसमें कैसे हम लोग Stop Loss लगाते हैं, ठीक है, इन hdfc Securities। तो ये जो hdfc Securities का नया एप्लीकेशन आप देख रहे हो, इसका ओल्ड वर्जन भी एक है, ठीक है। तो ओवरऑल, अ, 90% इसका फीचर्स एक है ओल्ड hdfc Securities app या फिर नया, अ, जो आप कंपेयर करोगे hdfc Securities app के बिटवीन, तो सिमिलर है ऑप्शंस, बट कुछ ऑप्शंस नया है। अ, जैसे फॉर एग्जांपल, अ, ये जो नया एप्लीकेशन मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देखिए एक Stop Loss का ऑप्शन है, एक Stop Loss market SLM इसको बोलते हैं Stop Loss मार्केट, ठीक है। तो ये एक ऑप्शंस दिया गया है, और मार्केट और लिमिट ऑर्डर ये तो पहले से ही जो पुराना ओल्ड ऐप है उसमें भी आपको मिलेगा, ठीक है। कोई नया ज़्यादा डिफरेंस है नहीं। मुझे तो ऐसा लगता है कि I prefer the old application, उसमें मुझे, अ, ज़्यादा कन्वीनियंट लगता है। बट नया एप्लीकेशन में क्या है, इसमें काफ़ी सारा बेनिफिट, काफ़ी सारा new features for analysing purpose, for your research purpose, जैसे कौन सा कौन सा म्यूचुअल फंड, अ, स्टॉक को, अ, होल्ड करके रखे हैं, काफ़ी सारा इसका रिजल्ट, इसका जो, अ, लॉस एंड, अ, इसका प्रॉफिट फॉर स्टॉक का जो कंपनी का, वो सब देख सकते हो नए एप्लीकेशन में। तो आप नया एप्लीकेशन यूज़ करो क्योंकि इसमें काफ़ी सारा फीचर्स है, अ, और ये कुछ भी क्वेरी है मुझे आप पूछ सकते हो। देखिए यहाँ पे Stop Loss हम लोग जो डिस्कस कर रहे हैं उसके बारे में बता-, बताएंगे शॉर्टली। तो Stop Loss पहले आपको जानना है कि होता क्या है, Stop Loss क्या होता है। देखिए आपने एक स्टॉक को खरीदा है फॉर एग्जांपल, अ, 100 में, ठीक है, एंड उसको आप सेल करना चाहते हैं 150 रुपीज़ में, ओके। तो आपको कितना प्रॉफिट होगा, 50 रुपीज़ का प्रॉफिट। तो आप उसको सेल करना चाहोगे कि भाई मैंने एक 100 रुपीज़ का, अ, जो बाइंग प्राइस है मेरा, मैं 150 में सेल कर दूंगा तो मुझे 50 रुपीज़ का प्रॉफिट होगा यहाँ पे। बट आप <clears throat> आपका पास बहुत सारा कम है तो आप लिमिट ऑर्डर उसको लगा के छोड़ सकते हो। बट आप अगर इंटरडे कोई सेल कर रहे हो, इंटरडे ऑर्डर, मोस्टली जो Stop Loss होता है ना दोस्तों, फीचर्स ये it works best in intraday orders, ठीक है। क्योंकि लॉन्ग टर्म में अगर आप कोई, अ, शेयर्स खरीद के उसको बेचना चाहते हो, फॉर एग्जांपल आपने एसबीआई खरीद लिया और आपको लॉन्ग टर्म में इसको बेचना है, आपको टारगेट पता है, ठीक है, आप कौन सा प्राइस में इसको बेच, बेचना चाहते हो। आपने फॉर एग्जांपल एसबीआई आपने 500 प्राइस में लिया, उसको आप बेचना चाहते हो 900 रुपीज़ में, तो आपको टारगेट पता है, तो इन that case आपको Stop Loss के बारे में सोचना नहीं है। Stop Loss के बारे में तभी सोचेंगे आप जब आपको इंटरडे ऑर्डर आपको सेल करना है। बाई सेल आप बहुत ज़्यादा करते हो इंटरडे ऑर्डर में जब सेल करोगे एंड आपके पास टाइम नहीं है, आप if you are working in office और if you are busy in some work then this feature works very well for those people. ठीक है, तो मैं आपको समझाता हूँ। तो देखिए, आपने वन हंड्रेड रुपीज़ का एक बाइंग प्राइस में स्टॉक लिया, उसको वन फिफ्टी में सेल करना चाहते हैं, बट आपको लिमिट ऑर्डर रख के ऑर्डर आपको डाल के आपको मतलब आपको you have some other work, तो आपको क्या करना है, Stop Loss. तो देखिए वन फिफ्टी इसको बोलते हैं आपका सेट टारगेट प्राइस, ये आपका सेट टारगेट प्राइस है। और आपका जो Stop Loss है, आप सोचते हो कि भाई वन फोर्टी एट आपको Stop Loss लगाना है, तो इसका मतलब है कि स्टॉक का प्राइस जब भी 148 टू 150 इस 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 जो बिटवीन प्राइस है 148 टू 150 लेवल तक जब भी शेयर का वैल्यू पहुंचेगा तो आपका सेल ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। ठीक है, मतलब आपका जो टारगेट प्राइस है वो 148 टू 150 जो बेस्ट प्राइस रहेगा वही आपको सेल में एग्जीक्यूट हो जाएगा, सेल ऑर्डर में एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो आपको मोटा मोटी प्रॉफिट हो गया forty nine rupees to fifty rupees एक एक शेयर में। ठीक है, तो आपके मन में फिर भी कोई कन्फ्यूजन है कि सर 148 क्यों, मैं तो 150 में बेचना चाहता हूँ। हाँ, तो मान लीजिए 150 में आपने टारगेट रखा है बेचने के लिए, बट समहाउ ये वन फोर्टी, वन फिफ्टी तक नहीं गया। ठीक है, 150 तक नहीं गया, ये मार्केट में कुछ भयंकर न्यूज़ आया और वो वन फोर्टी एट तक गया, उसके बाद वो गिर के 140 में आ गया, तो आपका लॉस हो गया। आप सोचोगे सर मेरा तो 150 तक जाना था, ये तो 130, 140, इवन 120 में भी आ गया, ये तो क्रैश हो गया स्टॉक। एटलीस्ट अगर आपको ये क्रैश से बचना है, आपको ये अनफॉर्चुनेट जो केस होता है, कभी-कभी मार्केट डाउन होता है, भयंकर रूप से डाउन गिर जाता है, स्टॉक का वैल्यू भी गिर जाता है। तो आपका वो Stop Loss जो आप सेट किए थे 148, ठीक है, 148, तो उससे नीचे अगर जाएगा तो आपको 148 में एग्जीक्यूट हो जाएगा, तो आपको बचा लेगा। दैट फीचर्स आपको सेव कर लेगा कि आपको ज़्यादा लॉस ना हो जाए। ठीक है, मान लीजिए आपका स्टॉक्स 148 आया, ठीक है, 150 तक नहीं गया, 148.7 गया, 149 गया, 149.5 गया, 150 तक नहीं गया। ठीक है, फिर 149 से वो स्टॉक गिर के 120 चला गया, तो आपके, आपका तो हो गया, आपका खेल ख़त्म, आपका तो पूरा दिन भर आप पछताओगे कि यार 120 चला गया, अगर काश मैंने बे-, बेच देता। नेक्स्ट डे देखोगे आप 120 से 100 पहुंच जाएगा, नाइन हंड्रेड नाइन्टी पहुंच सकता है वो स्टॉक्स। तो इन दैट केस आपने जो Stop Loss लगाया है ना 148, तो any price between 148 to 150, जी जहाँ पे वो ट्रिगर प्राइस होगा ना, इसको ट्रिगर प्राइस बोलते हैं। मार्केट जब हिट करेगा आपका, अ, जो, अ, सेल एग्जीक्यूट ऑर्डर दिए हो, प्लेस की हो 148 टू 150, जो प्राइस बेस्ट प्राइस वो, अ, अवेलेबल रहेगा, क्योंकि स्टॉक में तो बायर भी होना चाहिए, राइट। तो कोई एज पर वो अवेलेबिलिटी जो प्राइस हिट करेगा आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा एंड आपको वो मुनाफा प्रॉफिट मिल जाएगा एंड आपको बचा लेगा। अगर कोई फर्दर डाउन हो जाए स्टॉक का प्राइस उसी दिन one forty nine, one forty nine rupees पहुंच गया था, वहाँ से one twenty, one ten rupees भी अगर वो हिट कर जाता है ना डाउन, डाउन साइड, तो आपको पछतावा नहीं होगा, आपको रिग्रेट नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको कैसे पुट करना है Stop Loss. फॉर एग्जांपल मैंने एक यहाँ पे आईआरएफसी का शेयर्स आपको मैं दिखाना चाहता हूँ। ये जो शेयर्स है आईआरएफसी, इसको मैं आपको सेल करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो सेल मैंने आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा आपको। सेल करने के बाद आपने फॉर एग्जांपल आपका जो परचेस यहाँ पे आपने किया है, अभी देखिए स्टॉक का अभी करंट प्राइस चल रहा है वन एट्टी रुपीज़, ठीक है। मैं एज्यूम कर लेता हूँ कि आपने वन फिफ्टी में इसको परचेस किया था, आपने बाई किया था वन फिफ्टी में, अभी इसको आप सेल करना चाहते हो तो आप एक्सचेंज यहाँ पे कुछ भी सिलेक्ट कर लो, एन एस सी या बी एस सी। आपने अपना खुद का प्राइस से आपने, अ, उसको परचेस किया है एंड तो इसको आप कैश यहाँ पे रख सकते हो, ठीक है। बट यहाँ पे कैश यहाँ पे अ-, अगर आप सिलेक्ट किया तो कैश सिलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप इंटरडे करना चाहते हो तो इंटरडे भी कर सकते हो। अगर वो इंटरडे में आपने ख़रीदा है तो इंटरडे सिलेक्ट करो, ठीक है। बेस्ड ऑन योर, अ, जो सिलेक्शन आपने किया है बाइंग में, वही आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या सिलेक्ट कर लिया आपने, क्वांटिटी कितना ख़रीदा सर? सर मैं यहाँ पे फॉर एज्यूम मैं यहाँ पे हंड्रेड क्वांटिटी आपके लिए मैं फॉर एग्जांपल के पर्पस मैं आपको दिखा रहा हूँ, क्वांटिटी वन हंड्रेड। अभी देखो सर, अभी अगर ये वन हंड्रेड क्वांटिटी अगर आप मार्केट प्राइस में बेचोगे तो मार्केट का जो भी प्राइस है वन फिफ्टी में तो आप खरीदे थे, आपका बाइंग प्राइस वन फिफ्टी में, तो आप मार्केट अगर ये चूज़ करोगे तो आपको वन एट्टी में ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। बट आप चाहते हो कि सर मैं वन नाइन्टी में बेचूंगा, मुझे थोड़ा पेशेंस रखना है, मेरा एक टारगेट है वन नाइन्टी, ठीक है। So in that case you will select stop loss. यहाँ पे देखो sir, stop loss and limit order, ठीक है, इसको बोलते हैं limit order and stop loss. तो लिमिट ऑर्डर तो आप एक साथ दोनों को सिलेक्ट नहीं कर सकते हो, बट जब आप Stop Loss सिलेक्ट कर रहे हो तो आपका यहाँ पे देखिए दोनों फील्ड इनेबल हो जाएगा। कौन सा कौन सा फील्ड, एक तो है आपका टारगेट प्राइस और एक ट्रिगर प्राइस, जो मैंने आपको बताया था 150 एंड 148 का फंडा, ठीक है, यही यहाँ पे चलेगा। तो ये hdfc securities में, ये ऐप में जैसे आप Stop Loss सेलेक्ट करेंगे आपको ये दोनों फील्ड इनेबल हो जाएगा, प्राइस एंड ट्रिगर प्राइस, ठीक है। अभी देखो सर, प्राइस मैं डाल रहा हूँ, टारगेट प्राइस मेरा है 190, क्योंकि सर मैंने ख़रीदा है 150 में, मैं 190 में बेचूंगा तो मुझे 40 रुपीज़ का एक एक स्टॉक में मुझे प्रॉफिट होगा, ठीक है। बट मुझे ये भी देखना है कि स्टॉक का वैल्यू सडनली वो 190 तक नहीं आया, 188 या फिर 189 तक आके वो भटाक से वो गिर गया, क्रैश हो गया और सडनली उसका प्राइस 160 हो गया, तो आपको लॉस होगा, भयंकर लॉस होगा। तो इसीलिए ना ये हम लोग Stop Loss रखेंगे कि भाई 188 से तो नीचे इसको जाना नहीं है, उसी दिन आपको मुझे बेचना है, ठीक है। तो देखो सर 190 मैंने डाल दिया। अभी देखो हर एक स्टॉक का ना एक upper sir, upper limit and lower limit रहता है। आप अपना मर्जी से आप तो डाल सकते हो प्राइस, बट कोई एक स्टॉक का जैसे अपर सर्किट होता है, राइट, एक स्टॉक 180 से एक ही दिन में 280 नहीं जा सकता, क्योंकि उसका सेबी द्वारा इसका एक अपर सर्किट लोअर सर्किट का यहाँ पे फिक्स्ड किया हुआ है परसेंटेज। तो आपको मैसेज भी देगा, अगर आपने कुछ ज़्यादा टारगेट प्राइस रखा या फिर ज़्यादा ट्रिगर प्राइस रख दिया तो आपको वो मैसेज एरर में दिखाएगा, तो आप, आप उसको सुधार सकते हो, उसको आप सही कर सकते हो। कैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, आपको पूरा चीज़ दिखाऊंगा, डोंट वरी, वीडियो में बने रहिए, देखते रहिए। तो ट्रिगर प्राइस सर मैं रखूँगा कि 188, क्योंकि 190 से 188 में जो भी प्राइस में हिट करेगा बेस्ट प्राइस, तो आपको वो मिल जाएगा, एग्जीक्यूट हो जाएगा ऑर्डर, सेल हो, सेल हो जाएगा, ठीक है सर। अभी देखो सर यहाँ पे, यहाँ पे पूरा हो गया, मैंने सारा कुछ डाल दिया, टोटल अमाउंट भी आ गया, ट्रिगर प्राइस हो गया, टारगेट प्राइस हो गया। इसको हम लोग टारगेट प्राइस बोलते हैं, ठीक है। This is your target price, मतलब इसी प्राइस में आप बाय, बाय, बाय करना चाहते हो। और ये है आपका Stop Loss प्राइस, मतलब 180 से नीचे आपको सेल करना ही नहीं है, ठीक है। 188 आपका सेफ गार्ड है। तो चलिए अभी इसको प्रेस कर देता हूँ सेल में, क्या मैसेज दिखाता है मैं आपको दिखाता हूँ। इसका अपर सर्किट लोअर सर्किट क्या बोलता है, या फिर ये प्राइस आपने सही डाला तो ये ले लेगा, अगर नहीं लेता है तो आपको ऐप से एक एरर मैसेज दिखाएगा। तो चलिए मैं आपको जानबूझ के सेल का बटन दबा के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आ गया पूरा चीज़, आपको फिर से एक बार देखने के लिए मिल जाएगा। क्या क्या देखेंगे आप, आपका खुद का सेट कर किया हुआ टारगेट प्राइस 190 एंड इसका ट्रिगर प्राइस Stop Loss 188, मतलब any price between this two आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अभी देखो सर, मैं कंफर्म सेल ऑर्डर यहाँ पे प्रेस करूँगा। ये जो कंफर्म सेल ऑर्डर है इसको मैं प्रेस करता हूँ। अभी देखो sir, the market is now closed, क्योंकि अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ नौ बजे का रात को, तो अभी मार्केट क्लोज है। तो आप लिमिट ऑर्डर भी आप मतलब करके छोड़ सकते हो। जब मार्केट बंद है तो आप ऑफलाइन ऑर्डर भी कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें उसके लिए आपको ओके बटन पर प्रेस करना पड़ेगा, क्योंकि आपके पास टाइम है, घर में बैठे हो, मार्केट क्लोज है, बट फिर भी आप लिमिट ऑर्डर जब मार्केट बंद हो जाता है तो आप ऑफ मार्केट भी सेल का ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। नेक्स्ट डे में जब मार्केट ओपन होगा, आपने जो जो प्राइस टारगेट प्राइस सेट किया था, ट्रिगर प्राइस सेट किया था, इसको चेंज भी कर सकते हैं। अपना आपका जो ट्रिगर प्राइस है, आपका जो मान लीजिए आपका टारगेट प्राइस है, वो भी आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने 188 से 170 कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे 186 कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे 189 भी <clears throat> कर सकता हूँ। तो आपको जितना मतलब चाहिए आपके मन में है वो सेट करें। अगर कुछ आपने गलत अमाउंट डाल दिया, मान लीजिए वो ट्रिगर प्राइस का बराबर नहीं है, क्योंकि कुछ गैप होना चाहिए between target price and trigger price, तो आपको ऑटोमेटिकली ऐप से एक एरर देगा, फिर उसी हिसाब से आपको एडिट करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर भी सिमिलरली यहाँ पे मान लीजिए 188, वहाँ भी तो प्राइस 180 चल रहा है, आप इसको अगर 390 कर देंगे ना तो सिस्टम नहीं लेगा, बोलेगा ये this is the upper circuit, क्योंकि एक स्टॉक 180 से एक ही दिन में 390 कैसे जा सकता है, ठीक है ना, उसका कुछ मतलब इसलिए अपर सर्किट भी होता है। तो मतलब एक लॉजिकल वे में आपको पुट करना पड़ेगा, ठीक है। अगर सिस्टम अलाउ करता है तो फाइन, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आपको सीखना है, आपको देखना है कि कैसे ये काम कर रहा है, तो तभी जाकर आपको एक्सपीरियंस मिलेगा। बट देखिए Stop Loss होता है मेनली फॉर इंटरडे, ठीक है। कैसे इसका लॉजिक मैंने आपको बताया। मैं आपने एक स्टॉक आज खरीद लिया, आपने आपका टारगेट है 10 दिन बाद बेचूंगा, तो आपको Stop Loss लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Stop Loss वैलिड रहता है ओनली फॉर डे। यहाँ पे देखिए सर, यहाँ पे जो वैलिडिटी है ना, वो वैलिडिटी रहता है डे के लिए, ठीक है। वो डे के एंड में वो ख़त्म हो जाता है, उसी Stop Loss का जो टारगेट प्राइस आप रखे हो वो ख़त्म हो जाता है। लॉन्ग टर्म में ये काम नहीं करेगा और it is works only for sell, sell order के लिए। इंटरडे में ये बेस्ट काम करता है। इंटरडे में आपने बाई किया, सेल किया, आपके पास ज़्यादा नहीं है, आपने Stop Loss लगा के छोड़ दिया तो ठीक है। लॉन्ग टर्म डिलीवरी के लिए ये फीचर काम नहीं करता है, ठीक है, क्योंकि आपने एक साल के बाद बेचोगे, आपको तो टारगेट पता ही है, आप देखोगे, ट्रैक करोगे सेल स्टॉक का प्राइस, आपको 500 खरीदा है, वो स्टॉक अभी 1000 चला गया, तो आपने सोचा कि सेल कर दूंगा तो कर दीजिए, इसमें Stop Loss लगाने की क्या ज़रूरत है। Stop loss works only for the intraday trader, ठीक है, क्योंकि आपको <clears throat> Stop Loss का फंडा मैंने आपको बताया कि आपका जो सेट टारगेट प्राइस है 190, वो 190 तक आया नहीं, ठीक है, उसका स्टॉक का प्राइस 190 तक आया ही नहीं, वो 189 से फिर से डाउन होके वो 150 तक चला गया। इन दैट केस आपको बचाएगा Stop Loss. अगर आप लगाते हो ना तो ज़्यादा डाउनफॉल होगा नहीं, मतलब होगा तो भी आपको एग्जीक्यूट हो जाएगा 189 में वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, क्योंकि आपने सेट किया हुआ है any price between 188 to 190 या फिर 180 टू 190, जो भी आप डालोगे ट्रिगर प्राइस, उसी प्राइस के अंदर वो अगर स्टॉक का प्राइस आता है वो हिट हो जाएगा, ठीक है। इसलिए ये Stop Loss प्राइस लगाते हैं, लगा मतलब आप इसको लगा सकते हो। This is optional, this is not a mandatory. अब कोई भी स्टॉक अगर परचेस करना चाहोगे तो इसमें Stop Loss लगाना नहीं होता है, Stop Loss for sale orders, ठीक है। सेल जब करोगे तभी आपको Stop Loss लगाना पड़ता है। तो ये, ये भी मैंडेटरी नहीं है जब आप सेल करो आप Stop Loss लगाओ, नहीं, it's not mandatory. Mandatory is only जब आप चाहो तब लगा सकते हो, ठीक है, मैंडेटरी नहीं है। मतलब आपका जब मर्जी, if it is intraday order then only you can set a stop loss to avoid more losses, ठीक है। ये, ये वीडियो देखिए, stock, stop loss is a huge content, बहुत ज़्यादा इसका, काफ़ी ज़्यादा इसका ह्यूज कंटेंट है, ठीक है। ये कवर होने में काफ़ी टाइम लगेगा, बट ये this is the basic thing, this is the overall. आपको अगर पता चल जाएगा Stop Loss के बारे में तो you can do trading anything, any trading, stop loss, intraday trading, long term trading, short term trading आप कर सकते हो। <clears throat> अगर फिर भी आप, अगर आपका मन में क्वेश्चन है, सवाल है, आप क्वेश्चन करके मुझे पूछ सकते हो कमेंट करके, and I will be happy to assist you on this. Thanks for watching this video, thank you.